नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का हमारे डिजिटल प्लेटफार्म पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे पाठ्य योजना कैसे बनाया जाता है। जो भी B.Ed करते हैं, जो भी B.Ed कर रहे होंगे विद्यार्थी, तो उनको पाठ्य योजना बनाना पड़ता है और पढ़ाना पड़ता है, टीचिंग होती है उनकी, तो कैसे होगी इस वीडियो में समझ जाएंगे। तो पाठ्य योजना जो कुछ भी हमको पढ़ाना पढ़ाना है, पहले पाठ्य योजना बनाना पड़ता है और B.Ed में फाइल भी बनानी पड़ती है। तो फाइल यही यही फाइल है जो हम बता रहे हैं, यही इसी पाठ्य योजना को फाइल में लिखा जाता है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले लिखेंगे पाठ्य योजना संख्या जो भी रहेगा लिखेंगे। इसके बाद छात्राध्यापक का नाम, छात्राध्यापक का नाम में आपका नाम रहेगा, मतलब जो B.Ed कर रहा है। इसके बाद शिक्षण केंद्र का नाम, शिक्षण केंद्र के नाम में मतलब जिस विद्यालय में आपकी टीचिंग लगेगी उस विद्यालय का नाम इसमें रहेगा। जिस विद्यालय से आप B.Ed कर रहे हैं उसका वो, वो नाम नहीं रहेगा, मतलब आप जहाँ से B.Ed कर रहे हैं वो उस विद्यालय का नाम नहीं रहेगा। जिस विद्यालय में आप टीचिंग करने के लिए, पढ़ाने के लिए जिस विद्यालय में जाएंगे उस विद्यालय का नाम यहाँ पर लिखना है। ठीक, इसके बाद यहाँ दिनांक लिखेंगे। दिनांक में जिस दिन आपकी टीचिंग है, मतलब जिस दिन पढ़ाने के लिए ये आप बना रहे हैं वो, वो डेट इसमें डालेंगे। और कक्षा सात के लिए हम बना रहे हैं, सात डाले हैं, आप भी डालेंगे। विषय सामाजिक विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान इसमें डाला गया है। उप विषय हमारा इतिहास है, तो इतिहास हमारा इतिहास डाला गया है। कालांश में पाँच डाला गया है, कहने का मतलब पाँचवीं घंटी, जो भी घंटी जो भी पीरियड रहता है, जिस पीरियड में आप जाएंगे वही इसमें डाला जाता है। अवधि, अवधि चालीस मिनट, मतलब आपकी घंटी कितने समय की है वो इसमें डाला जाता है। तो चालीस मिनट की है तो चालीस मिनट इसमें डाला गया है। आगे चलिए, प्रकरण, प्रकरण में लिखेंगे महात्मा बुद्ध। प्रकरण का मतलब होता है टॉपिक। तो महात्मा बुद्ध पर, महात्मा बुद्ध पर बनाया जा रहा है पाठ्य योजना है, तो महात्मा बुद्ध इसमें डालें, डाला गया है। तो आप, आप भी इसी तरह से लिखेंगे। अब सामान्य उद्देश्य से हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे पहला, विद्यार्थी के ज्ञान में वृद्धि करना। दूसरा, विद्यार्थियों के सामाजिक कुशलता का विकास करना। तीसरा, अतीत की जानकारी को सामने रखकर वर्तमान को स्पष्ट करना। चौथा, स्वदेश प्रेम व सांस्कृतिक स्वदेश प्रेम व सांस्कृतिक एकता की भावना मजबूत करना।
आगे चलते हैं। हेडिंग डालेंगे विशिष्ट उद्देश्य और इसमें पहला लिखेंगे, छात्र ऐतिहासिक पुरुष के जीवन से अवगत हो सकेंगे। दूसरा है, छात्र बौद्ध धर्म का विस्तार से वर्णन कर सकेंगे। आगे चलते हैं। शिक्षण सहायक सामग्री हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे जो मतलब शिक्षण सहायक सामग्री में वही चीज़ लिखा जाता है जो आप पढ़ाते समय जिस चीज़ का प्रयोग करेंगे, तो वही चीज़ इसमें लिखेंगे, चौक, डस्टर, श्यामपट्ट, पुस्तक आदि। ठीक है, अब हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे एक तरफ छात्राध्यापक कथन, एक तरफ छात्र छात्रा कथन या क्रिया। ठीक है, इसमें लिखेंगे पहला, हम किस देश में रहते हैं? तो बच्चे जवाब देंगे भारत में। दूसरा, भारत में प्रचलित धर्मों के नाम बताइए। तो बच्चे बताएंगे बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म आदि। तीसरा तीसरा है बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो इसमें लिखेंगे महात्मा बुद्ध। चौथा है महात्मा बुद्ध के विषय में आप क्या जानते हैं? ये समस्यात्मक प्रश्न करने का मतलब जो बच्चे जवाब नहीं दे पाए हैं, अंतिम प्रश्न ऐसा रहता है जब बच्चे जवाब नहीं दे पाए, जवाब नहीं दे पाते हैं तो समस्यात्मक प्रश्न हो जाता है। कहने का मतलब मौन मौन हो जाते हैं बच्चे, बता नहीं पाते हैं। ठीक है, उद्देश्य कथन हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे आज हम महात्मा बुद्ध के विषय में विस्तार से अध्ययन करेंगे। ठीक है, आगे चलिए प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन या छात्र छात्रा कथन या क्रिया। इसमें लिखेंगे महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी, नेपाल नामक स्थान पर हुआ था। पिता का नाम शुद्धोधन तथा माता का नाम माया देवी था। इनके जन्म के सात दिन बाद माता जी का निधन हो गया। इनका पालन पोषण इनकी मौसी गौतमी ने किया। और इसमें लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और आगे चलते हैं, इसमें लिखेंगे इसमें लिखेंगे महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा तथा पुत्र का नाम राहुल था। इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कुशीनगर नामक स्थान पर हुआ। भगवान बुद्ध ने लोगों को मद, लोगों को मध्यम मार्ग का उपदेश दिया।
भगवान बुद्ध को ज्ञान गया बिहार में पीपल वृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ। इनका पहला उपदेश सारनाथ नामक स्थान पर दिया गया था। हेडिंग डालेंगे शिक्षण विधि। शिक्षण विधि हेडिंग डालकर इसमें लिखेंगे व्याख्यान विधि। श्यामपट्ट कार्य हेडिंग डालेंगे, ब्लैक पेन से लिखेंगे और इसमें लिखेंगे जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी, कोष्टक में नेपाल, कहने का मतलब नेपाल में। मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कुशीनगर, जो कि भारत में है। पुनरावृत्ति प्रश्न, पुनरावृत्ति प्रश्न करते हैं तो इसमें लिखेंगे, इसमें लिखेंगे पहला बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे। दूसरा लिखेंगे महात्मा बुद्ध का जन्म कब हुआ था। अब मूल्यांकन प्रश्न, पहला इसमें लिखेंगे बुद्ध के बचपन का नाम था। दूसरा महात्मा बुद्ध के पिता का नाम था, मतलब क्या था। गृह कार्य हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे महात्मा बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया था, लिख कर लाना है। दूसरा महात्मा बुद्ध की मृत्यु कब और कहाँ हुई, लिख कर लाना है। तो दोस्तों यही था आज का पाठ्य योजना। तो यदि आप लोगों को समझ में आया हो कैसे बनाया जाता है पाठ्य योजना, अगर आप लोग समझ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार।